Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna News. भारत में एक ऐसे हवाला कारोबार का भंडाफोड़ हुआ है जो चीनी नागरिक चला रहे थे। ये हवाला कारोबार एक 1000 करोड़ से भी ज्यादा का था, लेकिन जो सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात सामने आई है वो ये है कि पकड़े गए चीनी नागरिक के पास से भारतीय पासपोर्ट बरामद हुआ है। ये पासपोर्ट मणिपुर के पते पर बनाया गया था।
हवाला कारोबार में पकड़े गए चीनी नागरिक लुओ सैंग ने फर्जी नाम चार्ली पेंग के नाम से फर्जी पासपोर्ट बनवा रखा था। बाकी चीन के नागरिक देश में वीजा पर थे। हवाला कारोबार के इस गिरोह में शामिल बाकी आरोपियों को इनकम टैक्स ने पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया है, जिनमें कई ऐसे चीनी नागरिक हैं जो वीजा पर भारत आए थे और इस हवाला कारोबार से जुड़े थे। गौरतलब है कि इनकम टैक्स ने दिल्ली, गाजियाबाद और गुरूग्राम में 24 ठिकानों पर छापेमारी कर 1000 करोड़ के हवाला और मनी लॉन्ड्रिंग रैकेट का खुलासा किया है। ये रैकेट चीनी नागरिक कुछ भारतीयों के साथ मिलकर चला रहे थे। भारत में रह रहे चीन के नागरिकों के चल रहे अवैध कारोबार पर यह पहला बड़ा एक्शन है। इनकम टैक्स को इस बात की जानकारी मिली थी कि देश में हवाला के जरिए करोड़ों का कारोबार हो रहा है और इसमें चीन के नागरिक भी शामिल हैं। इसी जानकारी के आधार पर इनकम टैक्स ने दिल्ली, गाजियाबाद और गुरूग्राम में रिटेल शॉप, बैंकिंग अधिकारी, चार्टर्ड अकाउंटेंट और व्यापारियों के 24 ठिकानों पर यह छापेमारी की। इस छापेमारी में पता चला कि चीन के लोग भारत में बैंक अधिकारियों, चार्टर्ड अकाउंटेंट के साथ मिलकर हवाला और मनी लॉन्ड्रिंग का कारोबार चला रहे हैं। इन चीनी नागरिकों के कहने पर फर्जी कंपनियां बनाई गईं और 40 बैंक खाते खोले गए, जिसके जरिए 1000 करोड़ का हवाला का कारोबार किया गया। इन फर्जी कंपनियों के जरिए 1000 करोड़ रुपए निकाले गए और फिर उनसे देश भर में रिटेल शोरूम खोले गए।